Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगा कि आप प्लेटफॉर्म टिकट या जनरल टिकट ऑनलाइन अपने फ़ोन से कैसे बुक कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको uts app को डाउनलोड करना है, जो कि IRCTC के द्वारा ही लॉन्च किया गया है। इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप इस ऐप को डायरेक्ट प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको इस ऐप में सबसे पहले अपना अकाउंट बनाना होगा। अकाउंट बनाने के लिए आपको ऊपर लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे रजिस्टर का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर सबसे ऊपर अपना मोबाइल नंबर डालना है, उसके नीचे आपको अपना फुल नेम डालना है। उसके बाद आपको एक 6 से 8 डिजिट का पासवर्ड क्रिएट करना है और उसी पासवर्ड को आपको कंफर्म पासवर्ड में भी डाल देना है। फिर आपको अपना जेंडर चूज करना है। जेंडर चूज करने के बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। उसके बाद आपको I accept the UTS पे टिक करके रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका यहाँ पे अकाउंट सक्सेसफुली बन जाएगा। अब आपको इस ऐप में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको लॉगिन पेज पे आ जाना है। अब आपको यहाँ पर लॉगिन करने का दो ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको अपना पासवर्ड याद है तो आप मोबाइल नंबर और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको अपना पासवर्ड याद नहीं है तो आप मोबाइल नंबर और OTP के थ्रू भी लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए, मुझे अपना पासवर्ड याद है तो मैं यहाँ पे अपने पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लोकेशन का परमिशन मांगेगा, तो आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा वेट करना है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे लॉगिन हो गया है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इस ऐप से कौन-कौन टिकट ऑनलाइन बुक कर सकते हैं। तो आप इस ऐप से जर्नी टिकट या general ticket, QR booking, quick booking, platform ticket और सीजन टिकट बुक कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको प्लेटफॉर्म टिकट बुक करके दिखाता हूँ। तो बुक करने के लिए आपको प्लेटफॉर्म टिकट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको बुक एंड ट्रैवल पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे जिस भी station का प्लेटफॉर्म टिकट चाहिए उस station को यहाँ पे सर्च कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर्सन सेलेक्ट करना है कि आप कितने लोगों का प्लेटफॉर्म टिकट बुक करना चाहते हैं। आप इस ऐप से एक बार में मैक्सिमम 4 लोगों का प्लेटफॉर्म टिकट बुक कर सकते हैं। आपको पर टिकट 10 रुपीज़ पे करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पेमेंट टाइप में UPI select कर लेना है। उसके बाद आपको बुक टिकट पे क्लिक कर देना है। आप इस ऐप से प्लेटफॉर्म टिकट station के अंदर बुक नहीं कर सकते हैं। अगर आपको प्लेटफॉर्म टिकट बुक करना ही होगा तो आप station के बाहर ही बुक कर लीजिएगा।
उसके बाद आपको यहाँ पे UPI से पेमेंट कर देना है। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेस होगा यहाँ पे आपका टिकट बुक हो जाएगा। आपको इस ऐप में और भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ से टिकट को कैंसिल कर सकते हैं, अपना बुकिंग हिस्ट्री को देख सकते हैं। उसके बाद आपने इस ऐप से जो टिकट बुक किया है उसको भी आप शो टिकट पे क्लिक करके देख सकते हैं। आपको इस ऐप में एक वॉलेट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इसमें पैसा ऐड कर सकते हैं और उस पैसे को टिकट बुक करते समय यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ एक प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, आप उस पर क्लिक करके अपने प्रोफाइल में कुछ भी चेंजेज कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ एक ट्रांजैक्शन का ऑप्शन मिलेगा, आप उस पर क्लिक करके अपना पूरा ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देख सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको जनरल टिकट बुक करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए आपको जर्नी टिकट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको बुक एंड ट्रैवल पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे station का नाम डालना है जिस station से आप जर्नी करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे उस station को सिलेक्ट करना है जहाँ तक आप जाना चाहते हैं। अब आपको बुक फेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद उस रूट में जितना भी ट्रेन अवेलेबल होगा वो आपको यहाँ पर शो करेगा। आप यहाँ से सिलेक्ट करके बुक कर सकते हैं। आपको थोड़ा ऊपर एक लैंग्वेज का भी ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं। अगर आपको इस ऐप में कोई भी दिक्कत होगा तो आप यहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।